जय श्री राम। श्री राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। सो 500 सालों से जिसका हमें इंतज़ार था वो घड़ी आ गई है और फाइनली राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है। तो आज के इस शुभ अवसर पे हम बनाएँगे lapsi. हमारे गुजरात में कोई भी शुभ अवसर पे lapsi बनाई जाती है। सगाई हो, शादी हो, कुछ भी हो तो सबसे पहले हम lapsi बनाते हैं। तो आज हम बनाएँगे fada lapsi. तो fada lapsi बनाने के लिए हमें चाहिए गेहूँ के फाड़े। तो ये जो टुकड़े वाले गेहूँ आते हैं, एकदम बारीक वाले भी नहीं हैं, एकदम बड़े भी नहीं हैं, मीडियम साइज़ के हैं। ये आपको कोई भी ग्रोसरी स्टोर या फिर चक्की पे आसानी से मिल जाएँगे। तो हमें एक कप जितने फाड़े लेने हैं, तो यहाँ पे मैंने एक कप फाड़े लिए हैं और सामने हमें चाहिए एक कप घी। तो घी आप थोड़ा कम भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन इसमें घी बराबर मात्रा में होगा तो lapsi का टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप घी और उसे गर्म करने के लिए रख दिया है और इसके अंदर डाल दिए हैं फाड़े और इसे हमें एकदम लो फ्लेम पे पकाना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। थोड़ी सी भी फ्लेम हाई होगी तो ये जलने लगेंगे, उसका कलर भी डार्क हो जाएगा और उसका टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। तो इसे हमें एकदम लो फ्लेम पे पकाना है। इसको पकने में पाँच से सात मिनट लगते हैं। तो इसे मैंने छोड़ दिया है लो फ्लेम पे पकने के लिए। बीच बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे। तो तब तक हम बाकी का काम कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें चाहिए ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने काजू बादाम लिए हैं और किशमिश भी लिए हैं। काजू बादाम को हम जो ड्राई फ्रूट कटर आता है उसमें कट कर लेंगे। आपके पास कोई भी ड्राई फ्रूट हो आप इसके अंदर डाल सकते हो, आपको जो पसंद हो वो ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने काजू बादाम को कट कर लिया है और इसके अंदर किशमिश भी डाल दी है। और अब हमें चाहिए खड़े मसाले। खड़े मसालों में यहाँ पे हमें चाहिए दालचीनी। तो यहाँ पे मैंने छोटे छोटे टुकड़े ले लिए हैं दालचीनी के और दो से तीन लौंग ले लिए हैं। और ये जो खड़े मसाले हैं इससे ये जो lapsi है उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इसे मैंने डाल दिया है ड्राई फ्रूट्स के अंदर और सारे ड्राई फ्रूट्स और खड़े मसाले हम डाल देंगे। ये जो फाड़े हैं जो हमारे सिक गए हैं फाड़े अच्छे से उसके अंदर। तो आप देख सकते हो कि फाड़े का कलर एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुका है और ये जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं वो भी अच्छे से सिक गए हैं। अब इसके अंदर डालेंगे गर्म पानी। यहाँ पे हमें ठंडा पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, हमें गर्म पानी डालना है। तो यहाँ पे मैंने तीन कप पानी लिया है। तो एक कप हमने फाड़ा लिया था तो सामने हमें तीन कप पानी चाहिए और एक कप घी। ये एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट है। इस मेज़रमेंट से अगर आप lapsi बनाओगे तो आपकी lapsi भी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है और उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। सब कुछ बराबर मिक्स हो जाए फिर इसके ऊपर हम ढक्कन लगा देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे छोड़ देंगे दो सीटी आने तक। दो सीटी आ जाए फिर गैस की फ्लेम को बंद कर लेना है और जब तक कुकर ठंडा ना हो तब तक हम उसे खोलेंगे नहीं। कुकर एकदम ठंडा हो जाए, मतलब कि उसकी सारी भाप निकल जाए, फिर हमें कुकर को ओपन करना है।
तो चलिए दो सीटी आ गई है और गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब कुकर थोड़ा सा ठंडा हो रहा है, तब तक हम और तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें चाहिए इलायची। इलायची से lapsi का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे मैंने छः से सात इलायची ले ली है और उसे छील दिया है और ये जो छिलके हैं वो मैंने डाल दिए हैं चाय पत्ती के अंदर, क्योंकि चाय में इलायची का टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है तो उसको हम वेस्ट नहीं करेंगे और उसका यूज़ इस तरह कर लेंगे। अब ये जो दाने हैं इसको एकदम पाउडर बनाने के लिए इसके अंदर मैंने डाली है थोड़ी सी चीनी। कभी भी आप इलायची को कूटो तो इसके अंदर थोड़ी सी चीनी डालो तो ये एकदम फाइन पाउडर बन जाता है, बिल्कुल भी दाने नहीं रहते हैं, क्योंकि किसी किसी को दाने मुंह में आते हैं वो पसंद नहीं है। तो इस तरह आप इसे कूटोगे तो फाइन पाउडर बन जाएगा। तो इलायची को भी मैंने कूट लिया है। तो अब हम देख लेते हैं lapsi. तो ये देखिए दो विसल में हमारे lapsi एकदम रेडी हो चुकी है, एकदम अच्छे से पक गई है। और अब फिर से गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और इसके अंदर डालेंगे गुड़। आप इसे चीनी से भी बना सकते हो, लेकिन गुड़ से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, तो मैं तो गुड़ से ही बनाती हूँ। और अब इसके अंदर डाल दिया है मैंने एक कप गुड़ और जो हमने इलायची का पाउडर बना के रखा था वो डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। गुड़ जब तक कि मेल्ट ना हो जाए तब तक हमें इसे पकाना है। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और अब इसके अंदर डाल देंगे ये जो केसर वाला दूध है वो। तो तीन से चार चम्मच जितना मैंने केसर वाला दूध लिया है, केसर को मैंने पहले से ही भिगो के रख दिया था और इसे इसके अंदर ऐड कर लिया है। गुड़ का पानी और ये जो केसर वाला दूध हमने डाला है वो अच्छे से रेड्यूस ना हो जाए तब तक हमें इसे पकाना है। सब कुछ अच्छे से रेड्यूस हो जाए और ये जो lapsi है उसमें से घी छूटने लगे तो समझ लेना है हमारी lapsi एकदम रेडी है। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो मैंने एक प्लेट ले ली है और उसके अंदर इसे सर्व कर लिया है। गरम lapsi टेस्ट में बहुत अच्छी लगती है तो इसे गर्मा गर्म ही सर्व कीजिए। और अब इसके ऊपर डाल देंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और खसखस। इससे ये देखने में भी अच्छी लगेगी और खाने में भी। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी कीजिए। और अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए अब भगवान को भोग लगा देते हैं। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जय श्री कृष्ण, जय श्री राम।